जाही ने विरेन इस वीडियो में देखेंगें B.E.G.S Center में इंडियान आर्मी रिलेशन भरती जो आपका पुना में होता है अस्पोर्ट में की जो भरती होता है उसका मैं पूरा इस वीडियो में डीटेल बताऊंगा तो आपको relation और sport man का आपका भरती होता है तो जहरी सी बतल रिलेशन और sport man का भरती होता है तो वहाँ पे सभी certificate की वाला जाते हैं तो उसमें अगर relation से बिलोग करते हैं तो कितना number का written के exam में छूट भी दिये जाता है और आपका sport man से अगर बिलोग करते हैं तो आपको written exam में भी छूट दिया जाता है और हाइड वे चेस्ट में भी छूट दिया जाता है तो कितना number की किस चीज में छूट दिया जाता है कौन को से candidate को छूट दिया जाता है ये सारी जनकारी आपके साथ share करने वाले इस video में और दूसरी में आपको बता दूँ के NCC का ABC certificate है तो आपको written exam में भी कितना number का छूट दिया जाता है और computer का भी certificate है तो आपको written exam में कितना number का छूट दिया जाता है जो Indian Army की relation भरती होती है तो तो ये सारी जनकारी के लिए इस video पर आपको continue बने रहना होगा चलिए सबसे पहले देखते हैं कि वहाँ पे आपका badge कितना का बनता है तो BG Center पूने में Indian Army relation जो भरती होता है वो आपका badge बनता है 50-60 क्या average आपका badge बनता है इस से थोड़ी आपको आगे पीछे भी हो सकती है लेकिन average में आपको बताना हूँ 50-60 क्या सबस बैच आपका बनता है बाकि timing आपका पूरा proper दिया जाता है पॉंच मियाट पैतारी सिकंड चॉलिज सिकंड इस step से आपका proper timing दिया जाता है जहाँ पे भी आपका relation भरती होता है अपका लिखा हो रहता है hokey ground BAG sectorская कीरकी फूरे 0-3 इस step से आपका लिखा हो रहता है तो ground में आपका confusion नहीं हो जाना है कि ground में आप US लएक नहीं करवा जाता है आपका road ही रेनिंग आपका करवा जागा ठीक है तो यहाँ तक बाईस time track के बारे में समझे अब मैं आपको बता रहा हूँ कि किस चीद में कौन सा कंडिर को कितना नमबर का छूट दिया जाता हाइड वेट चेस्ट में और आपका रीटेन की एकजाम में ध्यान को रोग सुनेंगे और समझेंगे लेकिन उससे पहले मैं आपको उदा दू कि भरती आखिर कब आपका आ तो भरती आप आपका शुरू हो गया है लेकिन अभी तक भी जिस सेंटर का ओफिसेल मतलब नोटिस नहीं जारी किया गया भरती को लेकर जैसी है ओफिसेल नोटिस जारी किया गया तो हम वीडियो के मादे हम साब के साब जनकारी सेयर करेंगे अब आपके मन में चल रहा तो फिर आप ये सब जनकारी क्यों दे रहे हैं कि छूट कितना नमबर के किसमें क्या दिया जाएगा तो भाई मैं आपको बता रहो कि ज़रूरी नहीं कि आप तयारी कर रहे हैं जैसी नोटिस हैगा तब यह आप जनकारी समझें छूट के बारे में आप रिलेक्सेशन के बारे में और लेडी पहले से भी जनकारी पराप कर सकते हैं तो चलिए देखेंगे सुनेंगे और समझेंगे कि किसमें कितना नमबर का छूट दिया जाएगा और NCCC Certificate के मिलने के बाद हमें रिटन के एकजाम में कितना नमबर का छ थूट दिया जाता है वो ध्यान पुरुआ चूनेंगे मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आप सन आफ सर्विसमें हैं मतलब कि आपके पीटा जी इंडियन आर्मी में है तो उन लोग के लिए और सन आफ एक सर्विसमें मतलब उनके पीटा जी रिटार कर चुके हैं यह सन आफ वीडियो अमत्व कि जिनके पीता जी इंडियं आर्मी में है सेर्विस कर रहा है या पीता जी रिटार हो चुके है या उनके मतब पीता जी पहले जिनके पीता जी थे और वह देश के लिए मतब जान निचावर कर दिये तो ये चार जो प्रोसेस से उनका पुत्रे मतलब कहने का मतलब है अगर मान लिया जा कि आपका हाइट वहाँ पे इलेजिबल के हिसाब से 170 cm मांगा जा रहा है और आपका हाइट 168 cm तो अगर आप इंडियन आर्मी में आपके पीता जी सर्विस कर रहे है या रिटार हो चुके है या पीता जी आपके सहीद हो चुके है तो उस पिरियड में आपका 118 cm है तो आपका वहाँ पे सेलेक्शन हो जाएगा मतलब इसमें 2 cm छूट मिल जाएगा तो 170 इस सन मतलब कि अडॉप्टर सन जैसे में जो गोद लिया हुआ बच्चा हो जिनके सन इनला अगर बेटा नहीं है तो या सन इनला है सन इनला या अडॉप्टर सन गोद लिया हुआ हो या आफ वार वीड़ो आफ इंडियन आर्मी मतलब वार वीड़ो में जो सहीद हो चुके है और उनके बेटा है गोद लिया हुआ या जिनके सन इनला है तो उन लोगों के लिए भी छूट दिया जाता है हाइट में 2 cm का और वेट में इनका 5 kg का छूट दिया जाता है और चेस्ट में इनका 3 cm का अगर chest आपका 85,000 आपका काम है तो इसमें 3 cm काम हो रहा है तो आप eligible हो जाएंगे ठीक है अब मैं आपको बता रहा हूँ a sportman के लिए a sportman के लिए कितना number का आपका इसमें छूट दिया जाता है तो district at a state level मैं दिस्टिक at a state level से बिलोंग करते है ये university तो उसमें आपका 2 cm का sportman के लिए चूट दिया जाता है और 5 kg का वजन में छूट दिया जाता है तो उनको भी वही आपका छूट दिया जाता है जो अभी मैं आपको बताया 2 cm का height में और आपका 5 kg weight में और 3 cm आपका chest में छूट दिया जाता है अब मैं आपको बता रहा हूँ कि आखिर Retood की Aiah के यहां तक तक आथ आप Physical का पूरा समझें कि किन लोगों के लिए Physical में कितना नंबर का छूट दिया जाता है अब मैं आपको बता रहा हूँ कि आखिर Retoon की A रहात कीB लरान पूरव आप सुनेंगे और समझेंगी तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ सन ऑफ सर्विजमेन सन ऑफ सर्विजमेन और सन ऑफ वार वीड़ो यह सन ऑफ वीड़ो मनदब जिनके पीदा जी इंडियन आर्वं में सर्विज कर रहे हैं रीटार हो चुके हैं यह सहीद अब मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर a sport man के लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि a sport man के लिए कितना number का आपका इसमें छूट दिया जाता है तो a sport man के लिए जो आपका छूट दिया है India at international level इंडिया से international level पर अगर आप a sport कर चुके हैं तो उसमें आपको 20 number का return की exam में रहा दी जाती है किसी भी trade चाहिए वो solja gd हो या tradesman हो या technical हो किसी भी trade में आपका छूट दिया जाता है any trades और a state at national level a state से लेके national level में अगर आप participate कर चुके खेल चुके हैं तो उसमें आपको 15 number के छूट दिया जाता है और यहीं अगर district level से लेके state level में अगर आप गया है वहाँ खेल चुके हैं तो उसमें आपको 10 number की return में छूट दिया जाती है अगर मान लिया जाए कि आपका selection होने वाला और आपका 10 number घट रहा है उसमें 10 number अगर हो जाता तो आपका merit list में नाम आ जाता तो अगर आप यह criteria से belong करते हैं state level में आप खेल चुके हैं तो उसमें आपको 15 number जूट जाएगा तो आपका हो जाएगा selection मतलब की इसमें number आपका जूट जाएगा तो इस type से sportman candidate के लिए इतना number का आपका छूट दिया जाता है और मैं आपको दूसरा बता रहा हूँ कि अगर आपके पास NCC का certificate है तो NCC का certificate के लिए क्या मात्य होता है return के exam में तो NCC का A certificate है ना तो इसमें आपका 5 number का छूट दिया जाता है किसी भी trade में हो गिया अगर A certificate है तो NCC का जो यह junior division में आता है और NCC का अगर 20 certificate है तो आपको 10 number के छूट दिया जाता है किसी भी trade में return की exam में और अगर NCC का C certificate है तो GD और tradesmen की exam आपको देने की जरूद ही नहीं है मतब कि आपका physical और आपका physical measurements और physical और medical में पास करने की जरूद है अगर NCC का C certificate पर आपकी है तो GD और tradesmen की return देने की जरूद नहीं है लेकिन अगर NCC का C certificate पर आपकी है और GD और tradesmen को छोड़ कर और और भी trade है टेकनिकल है और आपका nursing a stain है तो ये सभी में आपका return में जो आपका छूट दिया जागा वो आपका 15 number का छूट दिया जागा और हाँ अगर आप NCC का C certificate पराप्त कर चुके हैं Republic day trade में भी आप रह चुके हैं परेड में तो अगर आप NCC का C certificate भी पराप्त किये हैं और Republic day trade में भी रह चुके हैं तो चाहे वो GD trade हो या आपका मतलब की tradesmen हो ये टेकनिकल हो ये nursing a stain हो या color हो या storekeeper हो तो इसमें भी आपका return देने की जरूद नहीं है अगर NCC का C certificate है और आप trade में सामील है Republic day के परेड में तो के बारे में बता रहा हो अगर NCC का C certificate है तो GD और trademen की return की exam में के बाद छूर दी जाती है और बाकी other trade में 15 नमबर के छूर दे जाती है अगर NCC का C certificate है Republic day में भी आप है तो सभी trade में आपको return की exam देने की जरूद नहीं है तो यहां तक आप return मतलब NCC certificate के बारे में समझे अब मैं आपको बता रहा हो कि अगर आपका computer का certificate रहेगा तो किसमें आपका कितना नमबर का छूर दिये जाएगा तो धियान पूरवक आप सुनेंगे having O plus level computer certificate issued by DOEACC society के थूरू अगर आपका issued रहेगा जो having O plus level का computer certificate अगर है issued किस चिस से DOEACC society से तो आपको color और soldier color जो आपका होता है और store keeper होता है तो computer ही से related काम करना होता है ति इसमें आपको 15 नमबर की written के exam में छूर दी जाती है अगर computer का O level certificate है DOEAAC से आपका मनदब issued है तो तो I hope यहाँ तक अब आपको समझ में आ गया हुआ कि Indian Army relation भरती में a sport man और आपका जो relation से बिलोग करते हैं तो किसमें आपको कितना नमबर का छूर दिया जाता है फिर हम नेक क्लास मेंने का ऐसी latest जनकरी साथ जाहीं कि यहाँ आपको कि यहाँ आपको कि यहाँ जाता है